विश्कार स्वागत आपका इस बुलिटिन में आपके साथ मैहूल अलीता सिंग बुलिटिन के शिरुआत करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर की जो मधुबनी से मिल रही है तो मधुबनी से खबर मिल रही है जहा 502 सरकारी अनाज जब्त किया गया है कालबाजरी के लिए ये ले जाया जा रहा था पीडियस दीलर बीडियो और ठाना धियक्ष ने जप्ट किया है इसे बिलकर खुटोना ठाने के नव्टोल गाओं की घटना बताई जा रही है तो पांसो बोरा सरकारी अनाज जप्ट किया गया है मदुवनी से इस वक्त की बड़ी खबर इस पूरी खबर पर ज़्यादा जानकारे देंगे जी मीडिया समालता बिंदू भूशन बिंदू जानना चाहेंगे क्या एहम जानकारी हाथ लग पारी है जानकारे के शुक्रिया करना चाहेंगे आपका तो मधवनी से खबर है जहां 502 सरकारी अनाज जब्त किया गया है काला बाजारी के लिए ले जा रहा था पीडियस डीलर और उसके बार जैसे ही सूचना मिली बीडियो और थाना ध्यक्ष ने जब्त कर लिया अनाज को खुटोना थाने के नवटोल गाउं की घटना बताई जा रही है और इसे बीच अगली खबर कतिहार से मिल रही है इलाहबाद बैंक में सिंधमारी बैंक हुई है बैंक के दिवार में बड़ा सुराख किया गया है और जिसके बाद सिंधमारी की गई है ग्रामीनों की सूचना पर फिलहाल पुलिस पहुच चुकी है बैंक कर्मियों का इंतजार कर रही है पुलिस मनिहारी थाने के वानीपुर गाउं में इलाहबाद ग्रामीन बैंक है तो इलाहबाद ग्रामीन बैंक में सिंधमारी हुई है आपको बताएं इस वक्त की खबर जो कटिहार से मिल रही है इस पूरी खबर पर चाधर जान कर देंगे इस दी मीडिया समाता राजीव रंचन, राजीव जानना चाहेंगे कि ये अग्याद चूरी अग्याद चूरों के दिवारा इस रखना को अंजान दिया गया है बड़ा सा छेद हुआ है उसमें कई कागज पत्तर भी बार आये हैं तार भी दिखाई दे रही है पुलिसों का काना है कि जब तक बैंक कर्मी नहीं पहुंचेंगे बैंक में तब त पुलिस जो है वो पहुँच चुकी है और बैंक कर्मियों का इंतजार किया जा रहा है रुकरते दूसरी खबर के ओ दरभंगा में इंजीनियर हत्याकांड के तार मुजफरपूर से जुड़ते नजर आ रहे हैं मुजफरपूर पुलिस ने संतोष जाग गिरों के दो सदस पकड़ा गया बंटी गिरों का शार्फ सूटर है बंटी पर अहियापूर इलाके में कई मामलों को इंजाम देने का आरोप है बंटी के निशान देही पर पुलिस ने एक और आरोपी बाल मुकुंद को भी गरफतार किया है बाल मुकुंद और बंटी दरभंगा पुलिस ने मीडिया को कोई भी जानकारे देने से इंकार किया है इसके अलावा पुलिस ने अलग-अलग इलाकों से साथ बंटमाश्चों को भी गरफतार किया है मुशहरी थाना इलाके में इंजीनियर पुत्र अपहरन मामले में पुलिस ने तीन लोगों की गरफतार की है दर्भांगा इंजिनियर्स हत्याकान में बहेडी प्रखंड प्रमुख मुन्नी देवी ने अपने उपर लगे सभी आरोपों को खारिश किया है महीं पुलिस ने कहा है कि मामले की जांच की जा रही है तुम मेरी कहीं से भी इसमें कोई संनिपता नहीं है इसमें एक वी रतिवर भी सचाई नहीं है यह रीमर एक तरह से उराय जा रही है इसको रीमर ही समझे यह मुझे बदनाम किया जा रहा है अपस में भाई बहन है या नहीं ऐसी सुचता हम लोग कोई मिल ले है कि संतोज जादो संतोज जादो की बहन है मुनी देवी हमारे पास अभी उसके कोई दस्तावेजी साच नहीं है लेकिन हम लोग इस संदर में भी पता कर रहे हैं कि एक्चुली उसकी बढ़ा कहिया नहीं है कैसे सेल्टर देने के मामले में मुनी देवीद अभी नामारा संजाल आप देवका तो अब तक भी है जो उनके रस्मेंट है इसलिए कि वो गटनासर पर मुझूद भी थे गटनासर के बाद इस बरार हो गए जिसे उनकी निस्वित रुपसा है इसमे उनकी गरफतारी होगी सीम रगुवरदास को धंकी देने वाले शख्सों पुलिस ने गरफतार कर जेल भेज दिया है गरफतार महेश महतो ने बारीक हुसैन नाम के वेक्टी को फसाने के लिए पहले उसके नाम से सिम लिया फिर मुबाइल से रामगड़ स्पी को मेसेज भेजा मेसेज मिलने के बाद पुलिस हरकत में आई और जाच परताल के बाद महेश महतो को गोला थाना शेत्र के मदनपूर से गरफतार किया उनके मोबाइल पर खासकर स्पी साब और स्ट्पो साब के मोबाइल पर इस लड़के ने एक मेसेज भेजा जिसका सार ये था कि रगवरदास जी जो मुखमंत्री महोदे हैं जारखन के वो रजरपा मंदिर आएंगे तो उनपर किसी तरह का खत्रा रहेगा इसी बात का उलेक था उस मेसेज मे लजामताडा पुलिस को साईबर क्राइम मामले में ऐक बड़ी सफलता हासल हुई है पुलिस ने छे अपराधियों को ग्रफतार किया है पुलिस ने अपराधियों के पास से सिम काड और लापटाप भी बरामत किया है सभी आरोपी नारायन पुर्च छेत्र के रहने वाले हैं पुलिस के मताबिक अपराधी दो ग्रूप में काम करते थे पहला ग्रूप फेक सिम से बैंक का पदाधिकारी बन कर ग्राहक को फसाते थे जिसमें उनके एटियम का 16 डिजिट का नमबर लिया जाता था फिर ये नमबर दूसरे ग्रूप को दिया जाता था और ये ग्रूप लोगों के पैसों को खाता से निकाल लेते थे बुकारो जनरल अस्पताल में मुआवजा और नौकरी की मांग कर रहे होमगार जवानों पर सी आईसेफ के जवानों ने जम कर लाथिया भांजी SDM के निर्देश के बाद CISF के जवानों ने ये कारवाई की बाद में होमगार के जवानों ने लाथि भांज कर सुरक्षा करमियों पर पत्थर बाजी भी की इस घटना में तीन जवान घायल हुए हैं, होंगाड के जवान अपनी दो साथी की मौत से नाराज से और मुआवजे की मांग पर अड़े हुए थे अगली खबर देवगर से है, देवगर के रिमांड होम में हंगामे का मामला सामने आया है अब बताये यह जा रहा है कि देवगर को रिमांड होम में मुबाइल फोन मिलने की सुचना मिली थी देवगर के नरदेश पर सर्च अभियान चलाया गया और 11 मुबाइल फोन को जब्त किया गया लेकिन रिमान्द होम में रह रही लड़कियों ने सर्च अभियान का विरोध किया और महिला कॉंस्टेबल के साथ हाथापाई करने लगी हाथापाई के दौरान दो महिला कॉंस्टेबल जखमी हो गई रिमान होम में मोबाइल कहां से आया इसकी जाच की जा रही है पतना में गंगा नदी पर गांधी सेतू के पैरलर एक और पुल बनाने का रास्ता साफ हो गया है इसके लिए जनवरी के पहले हफते में केंद्र की टीम पतना का दौरा करेगी बिहर के पतनिर्मान विभाग के प्रधान सचीव और केंद्री सड़क परिवहन और राजमर्ग मंत्राले के अफसरों के एक समन्वे समिती महा सेतू के लिए जगह का चौयन करेगी कमिटी की रिपोर्ट के आधार पर महा सेतू निर्मान के आगे की प्रक्रिया तैं होगी तेजस्वी ने नितिन गटकरी से सड़क और पुल निर्मान के लिए 57,000 करोड रुपे से अधिक की मांग की है जिसमें गाधी सेतू के पैरलल पुल और गाधी सेतू के रिपेरिंग का खर्च भी शामिल है तेजस्वी ने बिहार चुनाओ के दौरान प्रुधार मंत्री की ओर से बिहार के लिए की गई घोशनाओ पर अमल करने की भी मांग की है गडकरी ने भरोसा दलाया है कि बिहार पैकेज को पूरी तरह से लागू किया जाएगा वही स्टेट हाइवे को अपग्रेट करने के प्रस्ताव पर भी दोनों नेताओं के बीच बाचीत होए इस मुलाकात को पत्मिर्मान मंत्री तेजस्वी यादव ने सकरात्मक बताया है उन्होंने कहा है कि केंद्र और राज्य के बीच इगो नहीं आने चाहिए तो मैंडेट जो मिला है वो काम करने के लिए मिला है ना कि हम अपने इगो और पॉलिटिक्स को बीच में लाएं काम के पॉलिटिक्स अपने जगा पे रहेगी जो काम है वो अपने जगा पे रहेगा हमारा तो कुशिश है कि बिहार को लोगों की तेजी से विकास हो और जो इतनी भी सदू है जितनी भी लंबी तीयोजना है जितने भी ऐन गॉइंग प्रोजेक्ट्स है उसपर जल से जल्द काम हो तो खास और पर जो major जो समस्या हैं आपको पता है जो lifeline है जो पटना में जो गांधी सेतु जो पूल है उसकी जो condition है वो काफी खराब है तो इस पे हम लोगों ने विचार किया है उस पे हम लोग काम तीजी से हम लोग करने का काम करेंगे और कुछ ऐसी जो roadे हैं जो state highways हैं ज इसको भी इंक्लूड करने का काम करेंगे वायते जस्वी आदव ने बिहार में बिगरती कानून व्यवस्था को लेकर सक्ति बरतने की बात कही है उन्होंने कहा है कि कानून से खेलने वालों को किसी भी हाल में बख्षा नहीं जाएगा कोई बख्षा नहीं जाएगा कई गिरफ्तारिया उसको हुई है और अगर ऐसी जुनाओं में अगर कोई भी अपरादी छवी के लोग अगर इस तरह का करने का काम करेंगे तो उस प्रोजेक्ट पे हम पहुँच करके अपक्याम करके उस प्रोजेक्ट को पूरा कराने का का करेंगे और कोई गुंडागर्दी बिहार में नहीं होगा इसको नितिश कुमार जी ने भी कहा है और लालू परशाद जी ने भी कहने का काम किया है इसमें लौज के साथ ना तो पद देखा जैगा ना व्यक्ति देखा जाएगा जो भी अपरादी होगा उसको करी सिकरी दराने का काम ना करें बिहार के विकास में सब लोगों का मिल जूल करके बैट करके योगदान देना पड़ेगा तभी बिहार आगे उचाए उपर जाएगा दर सीयम इतेश कुमार के राजगीर दोरे का आज तीसरा दिन है सीयम ने राजगीर के प्रकृतिक सौंदरे का लुट्फ तो उठाया है परेटन के छेतर में चल रही विकास योजनाओ का निरिक्षन भी किया सीयम ने वेनु वन पांडू पोखर होटल अजात शत्रू अंतरास्ट्रे कन्वेंशन सेंटर का जायजा लिया और फिर फोरेस्ट गेस्ट हाउस में पहुचे यहां उन्होंने नए रोपवे और फोरेस्ट गेस्ट हाउस के नवनिर्मान पर अधिकारियों के साथ विस्तार से चर्चा की जारखंज सरकार के एक साल पूरे होने पर मुख्यमंत्री रगवरदास ने रजरप्पा में माचेंड मस्तिका के दर पर मथा तेका और राज्य के खुशाली की कामना की साथ ही सीएम ने यहां लगभग पाच करोड की लागत से बनने वाली योजनाओं का शिला नयास भी किया रजरप्पा मंदर में गेटवे ओफ चिंड मस्तिका, दो तल्ला पुलिस चौकी, शौपिंग सेंटर और मंदर जाने के लिए सीड़ी बनाए जाएंगे इस मौके पर मंदर नयास समिती के पुजारियों ने सीएम को शौल भेट कर समानित भी किया नरसाल के आखरे जन्द समवाद कारिक्रम में मुख्यमनफरी ने कहा कि एक साल में काफी काम हुए है लेकिन अभी भी बहुत काम बाकी है उन्होंने अधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि वो जन्दा के मुद्दों पर समेधर शील रहे और ऐसा काम करें कि उनके पत की गरिमा बनी रहे सीएम ने अच्छा काम करने वाले अधिकारियों और करमचारियों के सराहना भी की सीएम ने साल 2016 में और बहतर काम का वायदा भी किया अभी काम करने की ज़रूरत है और खासकर मैं सभी उपायत और आरश्य अधिक्षक से जो इस नूतन बर्स में हम नहीं उर्जा के साथ जो ओन एट ओन जन्द सुधा में आपके पास समस्या जाती है उस समस्याओं का हम हर हाल में समाधान करें पद की गरिमा बनी रहे उस ध्यान से हम सब को अपने कर्दब का इमानदारी से पालन करने की ज़रूरत है हमारी इच्छा की जिला से लेके मुख्यालास्ता पर एक सवेदर सील परसास है जो बाते आपकी ध्यान में आती है उसको इग्नोर नहीं करने का उसका समस्या का समाधान पर हमें कारवाई करने की इसे जनता पर सासन का विश्वास पढ़ेगा पुलिस विवाक के सभी बरिये अधिकारिगन के सासन सभी जिला के पुरिब चाओ पुलिस बरिष्ट अधिकारिगन हो चाओ जिला पर सासन के सिविल पर सासन हो सबको बहुत बहुत धन्यवाद जिनों ने एक बर्स में सरकार पर हमारे सासन पर विश्वास अपना परगट किया हम इस विश्वास को आने वाले 2016 में और मजबूत करेंगे ये हमारी सरकार का संकप है बहुत बहुत धन्यवाद जारखंग में के नरों को मतदाता सूची में जोडने के लिए निर्वाचन आयोग ने नई पहल की है निर्वाचन आयोग इसके लिए के नरों के गुरू से संपर्क कर आर्थिक मदद भी मुहया कराएगी इसके लिए हर जिले में एक स्विप अभ्यान चलाया जाएगा इस काम में जिस जिले का प्रदर्शन सबसे अच्छा होगा वहां के DC को रास्ट्री मत दाता दिवस के दिन समानित भी किया जाएगा उप निर्वाचन अधिकारी के मताबिक चुनाव आयोग चाहता है कि राज्य में सभी किनरों का नाम वोटर लिस्ट में हो आकडों के मताबिक जहारखन में फिलहाल 3000 से जादा किनर है लेकिन 30 किनर का नाम ही वोटर लिस्ट में है वही निर्वाचन आयोग की पहल का किनरों ने भी स्पागत किया है किनरों को उमीद है कि वोटर लिस्ट में नाम जोड़ने के बाद उन्हें सरकारी योजनाओं का लाब मिल सकेगा हम जारकन में विसे सभियान चला करके ऐसे लोगों को जो जो थर्ड जेंडर है या ट्रांस जेंडर जिसको हम कहते हैं तो उनको हम अपने भोटर लिस्ट में समाहित करना चाहते हैं इस पर डालना चाहते हैं उनका रेजिस्टेशन करना चाहते हैं किसी किसी के बाकी है और सब कहा है पचास से उपर है सब को भोट लिष्ट में नाम हम भोट देने जाते हैं लेक्सन आता है तो हम जाते हैं भोट डालने के लिए अपना हक नहीं छोड़ते हैं और दू आदमी के रासन काट बन गिया है मेरा और मेरा गूरू के और सब आदमी के बाकी है बनने का रासन काट भोटर आइकाट में नाम सामिन होने से कुछ फाइदा होता है आप लोगों कुछ फाइदा ना ही रुकरते दूसरी खबर के और नय साल के जश्न के सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पटना के जलाधिकारी संजा अगरवाल ने एक एहम मीटिंग की मीटिंग के बाद के बाद ये फैसला लिया गया कि नव वर्ष के दौरान सतर मजिस्ट्रेट के साथ साथ एक हजार पुलिस कर्मियों को सुरक्षा व्यवस्था में लगाया जाएगा दर नय साल को लेकर अंतरास्ट्रिय परट्यकसर राजगीर में भी बड़ी संख्या में सैलानियों का आना शुरू हो गया है लोग अपने अपने बच्चों के साथ राजगीर की हसीन वादियों का लुक्ष उठा सहित विभिन परटक स्थलों को आकरशक रूप से सजाया गया है परटकों को नय साल के जश्न मनाले में किसी तरह की कोई कठिनाई ना हो इसके लिए सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किये गया है खासकर राजगीर आने वाले परटक तांगा का पूरे परिवार के साथ ल पूरी तरह से सजध़कर तयार है नय साल के स्वागत के लिए पार्क सजध़कर तयार है तो होटलों में भी जश्न की पूरी तयारी है राजी में रॉक गाडन, मश़ली घर, सीधो कानू पार्क, दिनदयाल पार्क, डीयर पार्क, सहीत कई पार्क में खास अंतजाम किये टब दो दिन पहले निकले निकले। मेरी ममी का घर यही पर था तो यह पाक मेरे है मतलब चाइल्ड हुड मेमरी से जुरा हुआ है तो यह पाक मुझे बहुत अच्छा लगता है I'm again coming, so I'm enjoying this Actually, हम लोग 34st night का party और्गनाइज कर रहे है That called is Blue Bellies ठीक है हमारे theme का event का नाम है Blue Bellies यहाँ पर प्रोग्राम्स में Russian Belly Dance है by Russian Dancers and dance troupe है हमारा और DJ night है ठीक है और बाकी सारी चीज़ों में food unlimited हम दे रहे हैं बाकी drinks भी unlimited हैं और 8 बज़े से start हो जाएगा हमारा कितना capacity है, कितने बज़े तक यह चलेगा अगर बिना थके, बिना रुके अपने बुज़र्ग माता पिता और चोटे चोटे बच्चों के साथ आपको जू का सेर सपाता करना हो तो आप चले आईए राची के बिसा जावे को द्यान जहां जू का कोना कोना घुमाने के लिए बैटरी चलित वहनों की विशेस व्यवस्ता की गई है पिना थके, आपको जू घूमना है तो चले आईए राची का बिर्सा जैवी को द्यान बिर्सा जैवी को द्यान 81 hectare में फैला है जहां घुमने के लिए बकायदा बैटरी चालित वाहनों की ब्यवस्था की गई है ताकि आप बिना ठके, बिना रुके बच्चों के साथ उद्यान का सेर सपाटा कर सके वो भी काफिक कम खर्च पर कई बार ऐसा होता है जब आपके साथ बुज़ुर्ग माता पीता रहते हैं जिसकी वज़ा से आप जू का कोना कोना नहीं घूम पाते लेकिन बिर्साज जैवे कुद्यान में इन सब बातों का खास खयाल रखा गया है परियाटकों की परिशानियों को देखते हुए विर्साज जैवी कुद्यान प्रवंधन ने बैटरी से चलने वाली चार गाडियों के मुकमल ब्यवस्था की है पास चार बैटरी ओपरेटेट गाड़ी हैं जिसे एक बस है यकिनन जू के अंदर बस या फिर खुले आटों में सवार होकर जंगरी जानवरों को नजदिक से निहारना वाकई एक सुखद अनन्द है अविनाश कुमार, जी मीडिया, राची इन देनों देश दुनिया में अपराद की खबरे सुर्खियों में है चोरी, लूट और रकैती की घटनाएं आम हो गई है लेकिन धनबाज जुला के घोर नकसल प्रभावित तुन्डी प्रखंड में एक ऐसा गाउं है जहां लोग अपने घरों में ताला नहीं लगाते वो बेख़ौफ होकर अपना जीवन जी रहे हैं गाउं होया शहर, हर जगह चोरों का आतंकायम है लेकिन धनबाज जिले के जीतपूर गाउं में लोग बेख़ौफ है बीते चालिस साथ गाउं में चोरी की एक भी घटना नहीं है दूर दूर का लोगों का कहना है कि वो लकसल परभावित छित्र है जीतपूर गाउं में किसी घर में ताला नहीं लग दर्वाजा बंद कर बाहर नहीं जाते यहां वर्षों से लोग मिल जूलकर रहते आ रहे हैं पुर्शासन भी यहां की विवस्ता को नजीर मानता है इस गाउं के लोग सुरक्षा के लिए सरकार पर निर्भा नहीं वे खुद अपनी सुरक्षा करते है धनबाद के नकसल प्रभाविति लाका टूंडी के जीतपूर गाउं में लोग बेख़ौफ से जीते हैं इस गाउं के लोग के घरों में ना तू कुंडिया होती है और ना ही ताले वर्सों से चली आ रहे हैं इस परंपरा को लोग 21 वी सदी में भी नवा रहे हैं और माना ये जा रहा है कि हां तकरीवन 40 वर्सों से अधिक के समय से भी चोरी की एक भी घटना नहीं घटी है नितेश मिसरा जी मीडिया धनबाद